मामले और बीबीसी विवाद के बाद अब पीएम नरेंद्र मोदी एक नई मुसीबत में घिरते दिख रहे हैं। अमेरिका के अरबपति कारोबारी जॉर्ज सोरोस ने कल यानी 16 फरवरी को जर्मनी के म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन से पहले टेक्निकल यूनिवर्सिटी ऑफ म्यूनिख में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी के दरअसल उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी के अलोकतांत्रिक रवैये पर कुछ ऐसी बातें कही हैं जिनसे बीजेपी की प्रतिष्ठा पर आंच आती हुई दिख रही है। जॉर्ज सोरोस ने कहा है कि भारत लोकतांत्रिक देश है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकतांत्रिक नहीं हैं, यानी अलोकतांत्रिक हैं। पीएम मोदी के बड़ा नेता बनने की एक वजह मुस्लिमों के साथ की गई हिंसा है। ये सब बातें कह रहे हैं जॉर्ज सोरोस। वहीं अडानी मामले पर सोरोस ने कहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी इस मुद्दे पर शांत हैं, लेकिन उन्हें संसद में सवालों के जवाब के साथ विदेशी निवेशकों के भी जवाब देने होंगे। जॉर्ज सोरोस ने यह भी कहा है कि अडानी का मुद्दा भारत की संघीय सरकार पर मोदी की पकड़ को काफी कमजोर कर देगा। इसके बाद जॉर्ज सोरोस ने उम्मीद जताई थी कि भारत में एक लोकतांत्रिक परिवर्तन होगा। यह अंडरलाइंड कोटेड आप समझ सकते हैं और इसको नोट करके रख लीजिए दोस्तों कि भारत में जॉर्ज सोरोस कह रहे हैं अरबपति व्यापारी और न सिर्फ व्यापारी बल्कि दुनिया भर में लोकतंत्र की मजबूती के लिए वो बहुत खर्च करते हैं, पैसा दान में देते हैं और उनका कहना है कि भारत में आने वाले दिनों में एक लोकतांत्रिक परिवर्तन होगा। आइए जरा सुनते हैं क्या कुछ कह रहे हैं George Soros.
Modi and business tycoon Adani are close allies. Their fate is intertwined. Adani Enterprises tried to raise funds in the stock market, but failed. Adani is accused of stock manipulation and his stock collapsed like a house of cards. Modi is silent on the subject, but he will have to answer questions from foreign investors and in parliament.
तो पीएम मोदी इस मसले पर चुप हैं, लेकिन उन्हें आंसर देना होगा, जवाब देना होगा सदन में भी और विदेशी निवेशकों को भी। तो जॉर्ज सोरोस ने साफ तौर पर मोदी जी की आलोचना की है और उनकी चुप्पी पर सवाल उठाए हैं और अब बीजेपी जो है वो अब इस पूरे मसले को देश पर हमला और विदेशी साजिश की तरह बता रही है। सोरोस को जवाब देने के लिए बीजेपी ने स्मृति ईरानी को सामने किया। हालांकि विदेश मंत्री एस जयशंकर इस मसले पर बोलने के लिए सबसे उपयुक्त हो सकते थे। बहरहाल स्मृति ईरानी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सोरोस के बयान को विदेशी साजिश बताते हुए कहा है कि विदेशी धरती से भारत के लोकतांत्रिक ढांचे को कमजोर करने की कोशिश हो रही है। स्मृति ईरानी ने एक तरह से आह्वान किया कि जॉर्ज सोरोस को हम एक सुर में ये जवाब दें कि लोकतांत्रिक परिस्थितियों में लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार और हमारे प्रधानमंत्री मोदी ऐसे गलत इरादों के सामने सिर नहीं झुकाएंगे। हमने विदेशी ताकतों को पहले भी हराया है और आगे भी हराएंगे। जरा सुनिए स्मृति ईरानी को।
एक विदेशी ताकत जिसके केंद्र बिंदु में है एक व्यक्ति जिनका नाम है George Soros, उन्होंने ऐलान किया है कि वो हिंदुस्तान के लोकतांत्रिक ढांचे पर चोट करेंगे। उन्होंने ऐलान किया है कि वो प्रधानमंत्री मोदी को अपने वार के मुख्य बिंदु बनाएंगे। उन्होंने ऐलान किया है कि उनके चलते वो हिंदुस्तान में अपनी विदेशी ताकत के अंतर्गत एक ऐसी व्यवस्था बनाएंगे जो हिंदुस्तान के हितों का नहीं बल्कि उनके हितों का संरक्षण करेंगे। आज देश के आवाम को मैं अपील करना चाहती हूं, चाहे आप व्यक्ति हो, चाहे आप संगठन हो, चाहे आप राजनीतिक दल हो, हिंदुस्तान ने वर्षों वर्ष तक एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में अपनी सरकार को चुना है। George Soros का ये ऐलान कि वो हिंदुस्तान में मोदी को झुका देंगे, हिंदुस्तान की लोकतांत्रिक ढांचे से चुनी हुई सरकार को ध्वस्त करेंगे, उसका मुंहतोड़ जवाब हर हिंदुस्तानी को देना चाहिए।
तो उसका मुंहतोड़ जवाब हर हिंदुस्तानी को देना चाहिए, जो कुछ कहा है जॉर्ज सोरोस ने। पता नहीं किस कुंठा के तहत बीजेपी सरकार के मंत्री ने यह कहा है कि हमने विदेशी ताकतों को पहले भी हराया है। क्या बीजेपी अब स्वतंत्रता आंदोलन में अपना योगदान भी साबित करना चाहती है? खैर, सोरोस ने साफ तौर पर अडानी और मोदी के करीबी संबंधों पर टिप्पणी की थी, आपने सुना ही। इस बात को गलत ठहराया कि मोदी इस मामले पर चुप हैं, जबकि उन्हें जवाब देना चाहिए। कांग्रेस और कई विपक्षी दल भी तो मोदी जी से जवाब ही मांग रहे हैं।
आज कांग्रेस ने देश भर के 23 शहरों में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अडानी के मामले पर मोदी सरकार को घेरा है। आज दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद, लखनऊ, गोवा, इन तमाम पूर्वोत्तर के शहरों में, इन तमाम जगहों पर कांग्रेस के नेता, कई नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए मोदी अडानी संबंधों की पोल खोलते नजर आए। मुंबई में कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने क्या कुछ कहा, सुनिए जरा।
प्राण का और अमिताभ बच्चन की एक पिक्चर थी जंजीर, यारी है ईमान मेरा यार मेरी जिंदगी। तो जो एक दोस्ती चल रही है, जिस दोस्ती पर आज प्रेस वार्ता हम लोग कर रहे हैं, अदानी जी और मोदी जी की दोस्ती, ऐसी दोस्ती इस देश में, भाई जगताप, इस देश में एक गौतम वो थे जिन्होंने तपस्या करके बुद्ध बन गए, और दूसरे गौतम ये हैं जिनके लिए प्रधानमंत्री तपस्या करते हैं 18-18 घंटे। कमाल के गौतम हैं। 18 घंटे की तपस्या पिछले 8 साल 9 साल से। sebi चुप, ईडी चुप, एसएफआईओ चुप, इनकम टैक्स चुप, और तो और प्रधानमंत्री के मुंह से तो अदानी शब्द नहीं निकलेगा। अजीब सा रिश्ता है कि उसका नाम भी नहीं ले सकते। ए जी कुछ करके बोल दीजिए, बोलिए ना, नाम तो लीजिए। और तो और राहुल गांधी जी या खड़गे साहब भी जब उनका नाम संसद में लेते हैं तो संसद से ये शब्द एक्सपंज कर दिए जाते हैं, कार्रवाई से निकाल दिए जाते हैं। क्यों? आप अदानी पे सवालों के जवाब नहीं देना चाहते, वो एक बात है। अदानी पे कोई सवाल भी नहीं पूछे, संसद में भी नहीं पूछे। आपने देश के बड़े-बड़े एयरपोर्ट्स अदानी को दे दिए, बड़े-बड़े बंदरगाह अदानी को दे दिए। <clears throat> यहां वीआईपी मूवमेंट होती है ना बंबई की सड़कों पर, तो मुख्यमंत्री निकलते हैं, उससे पहले एक पायलट आती है, फिर मुख्यमंत्री की गाड़ी आती है, फिर एक एस्कॉर्ट आती है। ऐसे हमारे अदानी जी का बिजनेस चलता है। पहले ईडी जाती है, फिर अदानी जी आते हैं और पीछे फिर मोदी जी आते हैं। ये ऐसी मूवमेंट हो, वीआईपी मूवमेंट चल रही है बिजनेस में। छत्रपति शिवाजी महाराज एयरपोर्ट मुंबई का, एक और बंदरगाह, चलिए एनडीटीवी का भी नाम ले ही लेता हूं। पहले रेड, फिर अदानी जी और उसके बाद मोदी जी मुस्कुराते हुए आते हैं। ये बिजनेस मॉडल है।
तो अदानी, अंबानी और मोदी जी, अंबानी को किनारे कीजिए, लेकिन अदानी और मोदी जी की के रिश्तों की पोल खोल रहे हैं यहाँ कांग्रेस के नेता। एक साथ तेईस शहरों में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आज इसी मसले पर ये तमाम कांग्रेसी नेता अपनी बात रख रहे थे, अपनी पार्टी की बात रख रहे थे। और इधर आज दिल्ली में अदानी और हिंडनबर्ग मामले में मोदी सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने करारा झटका दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार के सील बंद लिफाफे में एक्सपर्ट्स के नाम लेने से इनकार कर दिया है और इसके साथ ही कोर्ट ने यह भी साफ कर दिया है कि वो अब खुद इस पूरे मामले की जांच के लिए कमेटी बनाएगा। पिछली सुनवाई के दौरान कोर्ट के कहने पर सरकार केस की जांच के लिए एक्सपर्ट कमेटी बनाने को तैयार हो गई थी। सरकार की तरफ से दावा किया गया था कि एक्सपर्ट्स पैनल के सदस्यों के नाम वो सील बंद लिफाफे में कोर्ट को सौंपेगी। आज हुई सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इस मामले में इस मामले की जांच करेंगे और पारदर्श इसमें पारदर्शिता चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी हम चाहते हैं जांच के दौरान। ऐसे में केंद्र सरकार के सुझाव को स्वीकार नहीं किया जा सकता है, क्योंकि केंद्र सरकार का कहना है कि वो सीलबंद लिफाफे को न खोले, यानी कोर्ट में लिफाफा जो है वो बंद रहे या जो नाम है वो नाम सार्वजनिक न हो, जो नाम सरकार ने दिए हैं। अगर दूसरे पक्ष को उनके बारे में जानकारी नहीं होगी, ये सुप्रीम कोर्ट का कहना है, तो फिर जांच में पारदर्शिता नहीं दिखेगी। कैसी ट्रांसपेरेंसी? इसीलिए अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट अपनी तरफ से विशेषज्ञ की जांच कमेटी खुद बनाएगा। इसके साथ ही कोर्ट ने विशेषज्ञ कमेटी पर अपना आदेश सुरक्षित रख लिया है, यानी अब कोर्ट की तरफ से नाम जाएंगे कि कौन-कौन से लोग इस विशेषज्ञ कमेटी में, एक्सपर्ट कमेटी में होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया है दोस्तों कि वो अपनी कमेटी बनाएगा। और इधर George Soros के बयान पर घिरी हुई बीजेपी ने बड़ी चतुराई से इस पूरे बयान को राष्ट्र की रक्षा से जोड़ दिया है, जो अभी थोड़ी देर पहले आप सुन रहे थे स्मृति ईरानी का बयान, उन प्रेस को संबोधित करते हुए स्मृति ईरानी जो कह रही थी। तो सोरोस की आलोचनात्मक टिप्पणी को विदेशी साजिश बता दिया गया है, जबकि इससे पहले ही आपने सुना होगा नोम चॉम्स्की का नाम आप जानते हैं। नोम चॉम्स्की जैसे लोग भारत में लोकतंत्र के लिए खतरे पर बहुत कुछ लिख चुके हैं, बोल चुके हैं। पीएम नरेंद्र मोदी के शासन में बढ़ती असहिष्णुता और अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा पर भी विदेशी मीडिया में बहुत सारी खबरें छप चुकी हैं, छपती रहती हैं। अमेरिकी प्रशासन के लोगों ने इसमें सुधार का आग्रह मोदी सरकार से पहले भी किया है, अभी भी कर रहे हैं। यानी सोरोस ने जो कुछ कहा उसमें कुछ नया नहीं है, पहले भी ये सब कुछ लिखा बोला जा चुका है, लेकिन अभी बीजेपी को इस हमले से अपने लिए खतरा नजर आने लगा है। बीबीसी पर छापेमारी की कार्रवाई का भी अच्छा संदेश दुनिया भर में नहीं गया, ये हम सब ने देखा। तीन दिन तक लगातार बीबीसी के दफ्तर में कार्रवाई हुई, छापेमारी हुई, जिसे सर्वे कहा गया, IT का सर्वे चल रहा है। और तीन दिन की छापेमारी खत्म होने के बाद बीबीसी ने बयान जारी किया है कि वो विदाउट फियर और फेवर में काम करता रहेगा, यानी विदाउट फियर और फेवर, में काम करता रहेगा, यानी न किसी के दबाव में और न किसी से डर करके वो काम करेगा। ये साफ संदेश किसके लिए है, ये समझना मुश्किल नहीं है। वैसे कांग्रेस के जयराम रमेश ने भी सोरोस के बयान को गलत बताते हुए ट्वीट किया है। क्या कुछ ट्वीट में कहा है देखिए। जयराम रमेश कह रहे हैं कि पीएम से जुड़ा अडानी घोटाला भारत में लोकतांत्रिक पुनरुत्थान शुरू करता है या नहीं, ये पूरी तरह कांग्रेस विपक्ष व हमारी चुनाव प्रक्रिया पर निर्भर करता है। इसका जॉर्ज सोरोस से कोई लेना देना नहीं है। हमारी नेहरूवादी विरासत, जी हां, हमारी नेहरूवादी विरासत सुनिश्चित करती है कि उन जैसे लोग हमारे चुनाव परिणाम तय नहीं कर सकते। ये आप देख रहे हैं कांग्रेस के जयराम रमेश जो कुछ लिख रहे हैं वो आपके सामने है। और इस ट्वीट से जयराम रमेश ने दो तरफा वार किया है। एक तरफ उन्होंने बता दिया है कि कांग्रेस और समूचा विपक्ष अडानी मामले पर मोदी सरकार की घेराबंदी लोकतांत्रिक तरीके से जारी रखेगा, और दूसरी तरफ जयराम रमेश ने अपने ट्वीट में ट्वीट के जरिए नेहरूवादी विरासत का जिक्र करके सरकार को यह संदेश भी दे दिया है कि नेहरू के रास्ते पर चलकर ही देश में लोकतंत्र सुरक्षित रहेगा। तो ये बहुत सारी बातें हैं दोस्तों, और आइए आज न्यूज़ पॉइंट में यही चर्चा करेंगे कि क्या ये सब कुछ जो हो रहा है, जॉर्ज सोरोस के का बयान जो आया है जिसमें वो अल्पसंख्यकों की बात कर रहे हैं, अडानी की बात तो कर ही कर ही रहे हैं, लेकिन देश में बढ़ती असहिष्णुता और अल्पसंख्यकों के खिलाफ जो कुछ हो रहा है, 370 को लेकर भी जॉर्ज सोरोस ने कहा है। आ, उन्होंने कहा है कि कश्मीर में 370 हटाने के बाद वहां के मुस्लिम आबादी को डराया जा रहा है। और सीएए को लेकर के भी उन्होंने कही है बात कि नागरिकता, जो अल्पसंख्यकों की नागरिकता है, लगभग 14 करोड़ अल्पसंख्यक मुसलमान जो हैं वो यहां पर नागरिकता खो देंगे जिस हिसाब से चल रहे हैं मोदी जी। और दूसरी बात, ये जो सनक है हिंदू राष्ट्र की, वो देश को बर्बादी की कगार पर ले जाएगा। इसीलिए लोकतंत्र को बचाना जरूरी है और लोकतांत्रिक परिवर्तन जरूरी है। जॉर्ज सोरोस, क्या हिंदू राष्ट्र सब का ही ये जो चल रहा है वही? तो आइए दोस्तों, क्या हिंदू राष्ट्र बनाने के संघ के इरादे और हिंदुत्व की लहर अब बीजेपी के लिए मुनाफे की बात नहीं रही है? विदेशों से जो बात आ रही है उसके बहा, उसके बहाने, उसके जरिए ये सवाल समझने की हम कोशिश करेंगे। और दूसरा सवाल कि क्या मोदी सरकार के जरिए या मोदी सरकार के लिए विदेशी मंचों से आ रहे ये संदेश बीजेपी के लिए खतरे की घंटी है? क्या विदेश में बन रही है 2024 की रणनीति? बहुत सारे सवाल हैं, इन सवालों का जवाब।